राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2024-25 यानी Nmms EXAM 2023-24 का फॉर्म भरना शुरू हो चुका है। तो बहुत सारे स्टेट जैसे कि मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल में फॉर्म भरा जा चुका है। इसके अलावा दिल्ली, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, असम, मेघालय, उड़ीसा, इन सभी में अभी फॉर्म भरा जा रहा है। साथ ही अब उत्तर प्रदेश में भी फॉर्म भरने का डेट आ चुका है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश से अगर आप हैं तो एनएमएस का फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी गई है। जल्द ही बिहार और झारखंड, राजस्थान में भी फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी जाएगी, इसलिए चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको जानकारी दी जाएगी। तो अभी हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश का देखिए नोटिफिकेशन आ चुका है। आपको बता दें कि Nmms EXAM में जो पास करते हैं उसको अड़तालीस हज़ार रुपया छात्रवृत्ति दी जाती है सरकार के ओर से, और आपको क्लास नौवीं से क्लास बारहवीं तक बारह बारह हज़ार करके प्रत्येक वर्ष दिया जाता है। तो इसमें एक एग्ज़ाम देना होता है और उसे पास करना होता है। तो अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं और class 8 में अभी पढ़ रहे हैं तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2024-25 यहाँ क्यों लिखा है, क्योंकि जो है आपको छात्रवृत्ति जो दी जाएगी 2024-25 के सत्र में दी जाएगी। अभी आपको एग्जाम देना होगा और इसका रिजल्ट 2024 में आएगा और उसके बाद आपको तब 24-25 सत्र के लिए आपको छात्रवृत्ति दी जाएगी, इसलिए यहाँ पे 24-25 लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पे 5 नवंबर 2023 को आपका एग्ज़ाम होना है, ठीक है। 5 नवंबर 2023 को यूपी में एनएमएस का एग्ज़ाम होना है, डेट नोट कर लीजिए। तो यहाँ पे सभी जिला में आयोजित होगा। इस परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन, इसमें ऑनलाइन आपको फॉर्म भरना होगा। तेईस अगस्त 2023 से फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा। नोट कर लीजिए, 23 अगस्त 2023 से फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि है 18 सितंबर 2023, ठीक है। तो इसके बीच में आपको ऑनलाइन आवेदन कर लेना। अठारह अठारह सितंबर 2023 जो है अंतिम तिथि है। अब बात करते हैं ऑनलाइन आवेदन के अतिरिक्त डाक द्वारा या अन्य किसी माध्यम से आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। तो आपको ऑनलाइन ही फॉर्म भरना होगा, इसका ध्यान रखें, ठीक है। फॉर्म भरने के लिए देखिए ये है ऑफिशियल वेबसाइट। अगर आप विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो ये वेबसाइट है W W dot int data dot C O dot in, इस पर आप लॉगिन करके विस्तृत जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद देखिए कुछ राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2023 24-25 में वे छात्र छात्राएं सम्मिलित हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ कंडीशन है, इसको अगर आप फॉलो करते हैं तो आप परीक्षा दे सकते हैं। जैसे पहला कंडीशन है कि सत्र 2022-23 में कक्षा 7 में जो आप पढ़ रहे थे तो न्यूनतम 55% अंक आपको क्लास सेवन्थ के फाइनल परीक्षा में आना चाहिए था। अगर आपका पचपन प्रतिशत आया है तो आप फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही अगर आप अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति से है, यानी कि एससी या एसटी से हैं, तो आपको पाँच प्रतिशत छूट, यानी आपको पचास प्रतिशत ही अंक चाहिए क्लास सेवन के मार्कशीट में। तो पहला कंडीशन ये है। दूसरा कंडीशन है, ऐसे छात्र छात्राएं जो 2023-24 में राजकीय और शासकीय सहायता प्राप्त स्थानीय निकाय विद्यालय में कक्षा आठ में, यानी कि जो भी विद्यार्थी सरकारी स्कूल में क्लास एट में पढ़ रहे हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि न, जवाहर नवोदय विद्यालय या केंद्रीय विद्यालय, सैनिक स्कूल, राजकीय आवासीय विद्यालय, प्राइवेट विद्यालय, ये सब में अगर आप पढ़ रहे हैं तो इस फॉर्म को भर नहीं सकते हैं। ठीक है, प्राइवेट स्कूल वाले इस स्कूल इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, इसका ध्यान रखेंगे। उसके बाद है ऐसे छात्र छात्राएं जिनके अभिभावकों की आय सभी स्रोतों से तीन लाख पचास हज़ार रुपया सालाना से कम होना चाहिए। ठीक है, सालाना आय तीन लाख पचास हज़ार रुपया तक है तो आप फॉर्म भर सकते हैं, इससे ज़्यादा आय है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। इस परीक्षा हेतु किसी प्रकार का शुल्क नहीं लिया जाता, ऑनलाइन कोई शुल्क नहीं लिया जाता, लेकिन आप जहां से फॉर्म भरेंगे, कंप्यूटर से ऑनलाइन करेंगे तो वो कंप्यूटर वाला अपना चार्ज ले सकता है, सौ दो सौ रुपया, डेढ़ सौ रुपया ले सकता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए आवेदन करते समय सभी अभ्यर्थियों को यहाँ पे देखिए आपको जाति प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र देना होता है। ठीक है, आय प्रमाण पत्र आप बनवा लीजिएगा, उसके बाद जाति प्रमाण पत्र। ठीक है, अगर आप जनरल चाहते हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र नहीं लगेगा। इसके बाद अगर कोई विकलांग है तो उसको विकलांगता का भी सर्टिफिकेट अपलोड करना होता है वेबसाइट पर। ठीक है, तो ये सभी आप बनवा लीजिए, अभी समय है और आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में देखिए ये सारा जानकारी आपको दे दिए, तो जल्दी से बहुत जल्दी ही जैसे फॉर्म भरना शुरू होगा तो हम वीडियो बना देंगे।